Hey guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। सरकटा से सौ गुना ज़्यादा डरावना निकला एलियन रोमुलस, सिनेमाघरों में हॉरर की नई हलचल। सिनेमाघरों में सावन के महीने में हॉरर फिल्मों का सिलसिला स्त्री टू से लेकर शुरू होकर एलियन रोमुलस से होते हुए अगले हफ्ते अ वेडिंग स्टोरी तक पहुंचने वाला है। कम ही होता है कि सिनेमाघरों में लगातार तीन हफ्ते तीन हॉरर फिल्में रिलीज हो जाएं। फिल्म स्त्री टू हॉरर के साथ साथ कॉमेडी का स्वाद भी परोसती चलती है। ऐसे में उसे सौ फीसदी हॉरर फिल्म फिल्म नहीं माना जा सकता है। अब बार ये फिल्म डेडपुल एंड वुल्वरीन में जमींदोज दिखे ट्वेंटी एट सेंचुरी फॉक्स की फ्रेंचाइजी एलियन की। रिडले स्कॉट और जेम्स कैमरून के पसीने सी सिंची इस फ्रेंचाइजी की ये सातवीं फिल्म है। फ्रेंचाइजी का खाका आपको पता ही होगा कि स्पेसशिप के दम घोटू वातावरण में एलियंस के बीच इंसान फंस जाते हैं। फिल्म एलियन रोमुलस की कहानी इस एलियन हॉरर सॉरी इस हॉरर यूनिवर्स के उस कालखंड की है जब किसी तरह एलियंस एक स्पेसशिप में पहुंच चुके हैं और अब उनकी संख्या लगातार बढ़ रही है। ईयर 1979 में आई पहली एलियन और 1986 में आई फिल्म एलियंस के बीच के कालखंड ईयर 2042 में गढ़ी गई फिल्म एलियन रोमुलस से संकेत ये भी मिलता है कि मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की तरह यहाँ भी शायद एक नए मल्टीवर्स की संरचना हो रही है। एक्समैन की पहुंच एमसीयू तक हो चुकी है। क्या जेनोमार्फ की एंट्री भी एमसीयू में आके चलकर होगी? अभी कुछ भी कहा नहीं जा सकता है, लेकिन ऐसा होगा ही होगा ही नहीं ये भी कहना अब मुश्किल है। साल 2042 की कहानी कहती फिल्म एलियन रोमुलस एक ऐसे ग्रह पर शुरू होती है जहां सूरज का दिखना किसी जश्न से कम नहीं होता है। रैन को सूरज देखना अच्छा लगता है और रिश्ते में सबसे अच्छा उसे कोई लगता है तो वह है उसका भाई एंडी, जिसके पास हर ताले की चाबी है। एंडी दरअसल इंसान नहीं है, उसे रहने के माता पिता ने तैयार किया एक ऐसा रोबोट की तरह जो उनकी बेटी की रक्षा करता रहे। रैन और एंडी इस दुनिया के तीन और युवाओं के साथ यहाँ से भाग निकलते हैं। लक्ष्य है उनकी धरती के ऊपर भटक रहे एक लावारिस स्पेसशिप की उस संरच उस संरचना की चोरी करना जिसमें बैठकर वे अपने घर वापस लौट सकते हैं। अपने फायदे के लिए कॉरपोरेट दुनिया क्या कुछ कर सकती है और इन कोशिशों के बीच इंसान के जान की कीमत क्या है, ये बात फिल्म एलियन रोमुलस भी समझाती है। इस फ्रेंचाइजी की पहले की फिल्मों की तरह फायदे के लिए बनी मशीनें और इन मशीनों को मिला इंसानी स्वरूप क्या आगे चलकर इंसानी सभ्यता को बनाए रखेगा या फिर कंपनी के लक्ष्य को पूरा करने के लिए रिश्ते नाते सब रिबूट कर देगा। इस अंतर्धारा के साथ चलने वाली ये फ़िल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए कतई भी नहीं है। अगर आप में डरावने और घिनौने दृश्य देखने की कुव्वत नहीं है तो कृपया इस फ़िल्म को बिल्कुल ना देखें। यह फ़िल्म नई पीढ़ी के उन लक्षित दर्शकों के लिए बनी है जो वीडियो गेम्स में हिंसा और घिनौने दृश्यों के आदी हो चुके हैं। एविल डेड और डॉट ब्रिड की शोहरत के साथ एलियन रोमुलस बनाने वाले निर्देशक फेडे अल्वारेज ने अपनी पिछली दोनों फ़िल्मों की परंपरा को इस फ़िल्म में इस लिहाज से कायम रखा है कि फ़िल्म के क्लाइमेक्स और उससे पहले के प्री क्लाइमेक्स में वह मज़बूत से मज़बूत कलेजे वाले इंसान को भी हिलाने में कामयाब रहे हैं। उनके पास एक ऐसी फ्रेंचाइजी को रिबूट करने की ज़िम्मेदारी रही है, जिसकी कहानी पिछली छह फ़िल्मों में कभी तो छलांगे मारती नज़र आई और कभी बॉक्स ऑफ़िस का बड़ा धप्पा भी बनी थी। लेकिन डिज्नी की इन दिनों पाँचों उंगलियाँ घी में हैं। बीता साल उनका ज़्यादा अच्छा नहीं गया, पर इस साल डेडपुल एंड वुल्वरीन से शुरू हुआ जश्न एलियन रोमुलस के बाद मोआना टू होते हुए जब मुफासा पर पहुंचेगा तो शायद कोरोना संक्रमण काल का ये डिज्नी का सबसे बेहतरीन साल बन जाएगा। बीते साल प्रिसिला ने अपने अभिनय से खूब वाहवाही लूटने वाली अभिनेत्री केली स्पेनी के लिए साल 2024 की शानदार ही जा ही जा रहा है। पहले फ़िल्म सिविल वॉर और फ़िल्म एलियन रोमुलस दोनों में केली का करिश्मा दर्शकों के सिर चढ़कर बोलता है। वह एक मिशन पर आई मित्र सॉरी मित्र मंडली की सदस्य हैं और इस बात से अनजान कि ये मंडली बस चंद घंटों की मेहमान है। मंडली में कौन बचेगा और कौन एलियंस का शिकार बनेगा, इस घटनाक्रम के साथ उनका रैन का किरदार सीन दर सीन अपने रूप बदलता जाता है और यही इस किरदार की असल मजबूती है। केली का साथ सिंथेटिक एंडी के रूप में डेलिन जॉनसन ने बहुत ही शानदार तरीके से दिया है। चुस्त पटकथा पर शानदार तरीके से फिल्माई गई फ़िल्म एलियन रोमुलस बनाने में इसके निर्देशक अपनी तकनीकी टीम खासतौर से इसके सिनेमेटोग्राफ गालो और ओलिवारेस और संगीतकार बेंजामिन वॉल्फिस से बढ़िया मदद मिली है। फ़िल्म एलियन रोमुलस अमेरिका में बीते हफ़्ते ही सिनेमाघरों में रिलीज़ हो चुकी है। वहाँ इसे मिली शानदार ओपनिंग को देखते हुए लगता तो यही है कि ये फ़िल्म श्रद्धा कपूर की फ़िल्म स्त्री टू के कारोबार पर असर डालेगी। स्त्री टू का सरकटा अगर आपको डराने में कामयाब रहा है तो एलियन रोमुलस उससे सौ गुना ज़्यादा डरावना है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.